तुलरा सिवारो बिरस्पती बार का दिन 7 सितंबर आज आपकी कुनली में कर्म का स्वामी चन्रमा और धनभाव का स्वामी मंगल अपने परभाव से परभावित कर रहा है उनती और सफलता का जबरदस्त औसर आपको मिलने वाला है आज का दिन आपके लिए बड़ा ही भाग का सितारा चमक रहा है आज रोनी नचतर का चंद्रमा और मिरिक्सिरा नचतर का मंगल आपकी किस्वत को चमकाएगा सुक्र और बुद्ध की द्रिष्टी है आज आपकी कुनली में लगन के ऊपर केतु का गोचर है जबकि सतंभाव में राभू विरस्पती की युक्ती है आज का दिन आपके लिए स्वभग्य का दिन है आज का दिन आपके लिए तरक्की का दिन है आज चंद्रमा आपको बड़ा भग्य साली बना रहा है पंचमभाव में सनी का गोचर है आपकी कुनली का कर्मस्थान सुक्र का गोचर हो रहा है लावस्थान में गुद्ध सुर मेहनत आपकी सारी समस्या को समाप्त कर देता है विग्रे काम भी बनते हैं बाधा भी आपकी दूर होती है आत्मिस्वास भी बरता है ये समय नया उत्सा नई उमंग के साथ जीवन में तरक्की और सुख पाने का है आज का दिन आप बड़े भाग्य साली हैं बड़े भागे में धन संपत्ति का सुखे और जीवन में खुसियों को बढ़ाने वाला तुला रासी वारों के लिए आज का दिन बड़ा स्वभागी लेकर आया है तो तुला रासी वारों चलिए विस्तार से जानते हैं आज का तुला रासी फल चे स्री राम चे हन्मान ओम स्री हनुमन ते नम संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन किरपानिधान चे हन्मान जय जय हन्मान निश्चे प्रेम परतीत ते बिने करे सन्मान तेहीं के कारज सकल सोभे सिद्ध करे हन्मान हन्मान जी आपको भाग्य साली हे महावीर हन्मान, संकट मोचन किरपानिधान, जय हन्मान, जय जय हन्मान, विरस्पति वार का दीन, 7 सितमबर, वज्रियोग रोहनी नचत्रे, 10 बचकर 25 मिनर तक, चंद्रमा का परभाव, सुक्र का परभाव, उसके बाद मिर्क सिरा नचत्र में मंगल स्वामी होगा, भाद परभाव, राभु की चाया है, सुक्र और बुद्ध की द्रिष्टी है, 29 सफल्टा की जवरदस्ते, संभावना लेकर, आज चंद्रमा और मंगल, उर्जा और उत्सा के साथ, आपको काफी सक्षम बना रहा है, आगे बढ़ने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि आपके जीवन में सफल्टा, आपके दर्वाजे पर दस्कत देने वाली है, सफल्टा साफ साफ दिखाई दे रहा है, दिर्शंकल पिछा सकती, आपकी जीवन में बहुत लाब, तरक्की और सवभग्य देने वाला है, रासी फल में आज आपकी कुल्टी में जो ग्रहों की दसा है, आपके भाग्य में खुसी और सुख लेकर आया है, रोमांचक औसर आपको प्राप्थ होने वाले हैं सफलता आपका इंतिजार कर रही है आपकी जीवन में रचनात्मक परिवर्तन होने वाले हैं इस सेमें भाग्य का सितारा बहुत बुलंद है क्योंकि आपकी कुनली में सुर्ज बुद्ध की युक्ती है और चंद्रमा जो है वो विरस्पती के धन भाव में गोचर कर रहा है 11 बच कर 13 मिनट पर जब चंद्रमा विरस्पती के प्राक्रम स्थान में गोचर करेगा आपका किस्मत 12 से चमकेगा सकरात्मक प्रभाव आपकी जीवन पर परेगा जिससे आपकी जीवन में बहुत तरक्य मान समान की प्राप्ति आपके लिए सफलता और अच्छे औसर आपको प्राप्त होंगे ये जो समय है आपके मिहनत का परिनाम आपको देगा महत्पून काम आपके पूरे होंगे अपने लच्च की आप प्राप्ति करेंगे और समय आपके लिए बड़ा भागिसाली होगा खुसियों से भरा आज का दिन आपके लिए रुके वे काम पूरे होगे आज का दिन धन लाप का योग भी है अच्छा रहने वाला समय आपकी जीवन में बहुत सुखे और सफलता देगा सुख समचार और आपकी चिंताओं को दूर करेगा बाधाओं को समाप्त करेगा कारोबार के लिए नौकरी के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा है एक और चंद्रमा मंगल का परभाव है वहीं दूसरी तरह पे सुक्रे और बुद्ध की दृष्टी है सुक्र का सुर्ज के साथ गोचर करना और आपके लिए बुद्ध का परभाव बड़ा ही लापकारी साबित होगा यानि समय तेजगती से बदल रही है आपकी जीवन में बड़े परिवर्तन होने वाले हैं आपके संकट दूर होने वाले हैं और बैवाही जीवन में सुक बढ़ने वाला है च कहलता कामयावी मान समान नौकडी बैपार का बढ़ना सामर्थ साहस प्राकर्म से अपने जीवन में सुक प्राप्त करना सब कुछ चंद्रमा और मंगल से प्राप्थ होता है चंद्रमा और मंगल का जब परभाव होता है तो आपकी इच्छा पूरी होती है आपके सपने साकार होते हैं सकरात्मक सोच के साथ जीवन में लाब कमाते हैं तरक्की का उसर मिलता है खुसाली आपके जीवन में आती है और जीवन में सुख बढ़ता है ये जो समय है भाग्य साली आपको बना रहा है मिहनत का परिनाम सुभ मिलता है धन बढ़ता है परिष्थिती बदलती है भाग्य बल से बड़ी सफलता आप प्राप्त करते है सनी समय बुद्ध से परभावित है और सनी राभु को भी परभावित कर रहा है तो ऐस्वर स्वभाग्य खुसी और जीवन में एक नई सुर्वात होती है मनुरत आपकी पूरा होता है स्वभाग्य आपके बरते हैं क्योंकि सुभ फल आपके भाग्य को चमकाता है आपकी जीवन से असुभ परभाव को दूर भगाता है कारोबार में नौकरी में आज का दिन अच्छा है सत्रु पर विजय प्राप्त करने का योग भी बन रहा है परिवर्तन का योग है सुभ है वांचि सिद्धी अभिलासा की पूर्ती होती है बड़ी उपलब्दियों की प्राप्ती भी होती है स्वभग्य को मंगल से देखा जाता है और भाग्य को चंद्रमा से तो चंद्रमा मंगल की सुविस्तिती जीवन में सुपता लेकर आया है बहतर समय है लाप स्वभग्य सुखे घर में खुसियों का महौल आपकी जीवन में उमंग उत्सा बड़े बदलाव करता है और बड़ कारी दिन है जो आपकी जीवन में भाग्य और धन को बढ़ाता है संपत्ति उनत्ती का योग बनाता है आज का दिन चार चरण में बैतित हो रहा है पर्थम चरण का स्वामी सुर्ज है दूत्य चरण का स्वामी बुद्ध है तिर्थे चरण का स्वामी सुक्र है चतुर चरन का स्वामी मंगल है पर्थम चरन का जो सुर्ज होता है वो आपके जीवन में साहस लेकर आता है उर्जा लेकर आता है जिससे आप सफलता हासिल करते हैं दूतिय चरन का बुद्ध नौकडी बैपार में तरकी का उसर लेकर आता है और तिर्थिय चरन का सुक्रे जीवन में सुख देता है और चतुर चरन का मंगल आपकी किस्मत को चमकाता है मंगल में उर्जा होता है मंगल में स्वभग्य होता है तो बेहतर परिनाम की प्राप्ती बेहतर लाप के आउसर आपको प्राप्त होने वाले है आज राभुकाल एक बचकर तिरपर मिनर से तीन बचकर अठाइस मिनर राभुकाल के दौरान किसी भी सुख काम का सिरी ना करें दच्छिन दिशा की तरफ से दिन की शुरवात ना करें आपके लिए लखी कलर वाइट होगा लखी नमबर टू होगा असुम मूरत ब्रह मूरत चार बचकर 31 मिनर सुबह से आरंभ होगा और अमरित काल साथ बचकर 4 मिनर से 8 बचकर 45 मिनर का समय आपके तरक्की का सु संदर असर बनाएगा और अभी जीत मूरत एक 11 बचकर 54 मिनर से 12 बचकर 49 मिनर ते जीवन में बहुत कुछ आप हासिल करेंगे और विजय मूरत दो बचकर 25 मिनर से 3 बचकर 15 मिनर आपके लिए लापकारी साबित होगा आज आप हनमान जी का दर्सन करें हनमान जी की पूजा करें इच्छा पूरी होगी बाधा दूर होगा संतान से सुब समचार मिलेगा भाग्य का सितारा चमकेगा आमदनी बरेगी खुसी और सफलता आप प्राप्त करेंगे आज का दिन आपके लिए लापकारी है आज का दिन आपके लिए स्वभग्य साली है जै सिरी राम चैहन आमान